Application of derivatives. तो ये है Class 12 का चैप्टर नंबर 6। इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो हैं ये हमने पिछली क्लास में स्टार्ट कर दिए थे। कुछ क्वेश्चन हमने पिछली क्लास में कवर कर लिए थे, तो पिछली क्लास में ही मैंने आपसे कहा था कि इसका पार्ट 2 भी मैं लेकर आऊंगी, जिसमें हम और कई सारे प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं Chapter 6 के उनको कवर करने वाले हैं। तो आज की क्लास में हम और कई सारे क्वेश्चंस करेंगे चैप्टर नंबर 6 के। तो क्लास को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखें क्या बोला जा रहा है, show that a cylinder of a given volume. तो एक सिलेंडर है हमारे पास जिसका वॉल्यूम हमको गिवन है, which is open at the top. अब ध्यान दीजिएगा कि जो भी सिलेंडर हमारे इस क्वेश्चन में हमको दिया गया है उसका जो टॉप है वो ऊपर से खुला हुआ है, ओपन है। तो सिलेंडर में हमको पता है दो बेस होते हैं, सिलेंडर में दो बेस होते हैं, लेकिन ये जो सिलेंडर हमको दिया है ओपन एट द टॉप, इसीलिए इसका एक बेस रहेगा, बाकी कर्व्ड एरिया रहेगा। Has minimum total surface area, तो हमको सरफेस एरिया की मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, लेकिन उसके पहले ऑब्वियसली हमको ये पता करना होगा कि किस पॉइंट पर जो सरफेस एरिया है वो मिनिमम होगा। Provided its height is equal to the radius of its base, और इसकी जो हाइट है ये बेस के इक्वल होगी। तो ओवरऑल कहा जाए ना तो ये पूरी चीज हमको शो करनी है कि सरफेस, टोटल सरफेस एरिया जो है सिलेंडर का ये अपना क्या है, मिनिमम है, और इसकी जो हाइट है ये इक्वल है रेडियस ऑफ इट्स बेस। तो पहली चीज तो, आ, सॉरी, पहली चीज तो ये क्लियर होनी चाहिए कि जो सिलेंडर दिया है ओपन एट द टॉप है, इसलिए एक बेस रहेगा और एक कर्व्ड एरिया रहेगा, यही इसका रहेगा टोटल सरफेस एरिया जिसको हमको मिनिमाइज करना है, जिसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड करना है। दूसरी चीज वॉल्यूम इसका हमको गिवन है। तो सबसे पहले सारी चीजें हम सपोज कर लेते हैं। हमने सपोज किया कि लेट जो हाइट है, हाइट ऑफ द सिलेंडर ये हो गया अपना एच, राइट, और radius of the base, radius of the base of cylinder, of the base of cylinder, so ये हमने ले ली आर। इतनी बात क्लियर हो गई। और एक चीज और, हमको इसका वॉल्यूम बोला गया है कि volume show that a cylinder of a given volume, तो वॉल्यूम हमारे पास है, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, ये होता है अपना पाई आर स्क्वायर एच। तो v इक्वल टू हो गया हमारे पास पाई आर स्क्वायर एच। इतनी बात क्लियर हो गई। ये चीज हमारे पास है पाई आर स्क्वायर एच, वॉल्यूम जो है ये हमने यहाँ पर फाइंड कर लिया, रेडियस हमने सपोज कर ली, हाइट इसकी हमने सपोज कर ली। अब इसके बाद आगे हमको बोला जा रहा है कि मिनिमम टोटल सरफेस एरिया, तो टोटल सरफेस एरिया रहेगा कर्व्ड एरिया और एक बेस, क्योंकि ऊपर से ये खुला हुआ है। सो यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया की बात करेंगे तो total surface area equal to क्या हो जाएगा, एक बेस हो जाएगा पाई आर स्क्वायर और इसका कर्व्ड एरिया हो जाएगा टू पाई आर एच। अब एक चीज का ध्यान दें, हमको बोला गया है कि सरफेस एरिया जो है आपका, सरफेस एरिया ये क्या हो गया, एक मिनट इसको सिंपली तरीके से लिख लेते हैं, पाई आर स्क्वायर और टू पाई आर एच। हमको ये बोला गया है कि इसकी हाइट इक्वल टू रेडियस, दूसरी चीज इसका जो सरफेस एरिया है उसकी हमको मिनिमम वैल्यू फाइंड करना है।
तो सीधी सी बात है कि हम क्या करेंगे, इसको पूरा का पूरा जो है या तो पूरा आर में चेंज कर लो या पूरा एच में चेंज कर लो। सो यहाँ से अगर देखा जाए, क्योंकि ये वॉल्यूम अपने को गिवन है, सो यहाँ से हम हाइट की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर क्या करेंगे हम, एस एज इट इज रहने दो, ये pi r square as it is plus two pi r, और एच की जगह पे हम यहीं से लिख लेते हैं h equal to v upon pi r square. So ये हो जाएगा v upon pi r square h की जगह पे। सो आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो ये सरफेस एरिया हमने पूरा आर के फॉर्म में फाइंड कर लिया, इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पर हम। सो ये हो जाएगा S equal to pi r square plus, ध्यान दें कि इस आर से यहाँ का एक आर कैंसिल, पाई से यहाँ का ये पाई कैंसिल, तो ये बचा आपके पास टू वी अपॉन आर. इतनी बात क्लियर हो गई। तो सरफेस एरिया आप देखें पूरा का पूरा आर के फॉर्म में हमने फाइंड कर लिया। अब इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे क्योंकि हमको सरफेस एरिया की मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, लेकिन वो पॉइंट फाइंड करना होगा जहां पर वैल्यू मिनिमम है। सो सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट यहां पर हम लगाएंगे, तो इसलिए सबसे पहले इसको डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू आर। तो ये हो जाएगा अपना D S upon D R, pi r square का हो जाएगा ये टू पाई आर, क्योंकि आर स्क्वायर का टू आर हो जाएगा तो उसको लिख देंगे two pi r, two v अपना कांस्टेंट एज इट इज क्योंकि वॉल्यूम अपने को गिवन है, वन अपॉन आर जो है, तो वन अपॉन आर की बात करें तो आर की डिग्री माइनस वन हो जाएगा, इसको डिफरेंशिएट करोगे तो माइनस वन आर की degree minus one minus one, तो ये हो जाएगा माइनस आर की डिग्री माइनस टू, तो minus one upon r square हो जाएगा ये, तो डायरेक्ट लिख देते हैं अपन, ठीक है। तो ये हो जाएगा, इधर अपन लिख देते हैं plus minus minus one upon r square. बात समझ गए, ठीक है। सो ये हमने इसको डिफरेंशिएट कर लिया। अब इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तभी जाके हमको वो पॉइंट मिलेगा जहां पर वॉल्यूम हमारा, सॉरी सरफेस एरिया जो है हमारा वो मिनिमम वैल्यू देगा। सो ये हो जाएगा two pi r equal to two v upon r square. इतनी बात क्लियर हो गई। अब सीधी सी बात है, ये जो वी है वॉल्यूम है, इसकी वैल्यू हमारे पास है पाई आर स्क्वायर एच, ये वैल्यू रख देंगे। So two pi r equal to two, ये हो जाएगा pi r square h upon r square, r square से आर स्क्वायर यहाँ पर गया, ये आ गया two pi r equal to two pi h, तो टू पाई से यहाँ का two pi cancel, r equal to h आ गया। तो ये एक चीज हमने शो कर दी कि रेडियस इक्वल टू हाइट, तो ये भी हमको शो करना था ना, यहाँ पर क्लियर हमको बोला गया है कि provided its height is equal to the radius of its base. तो पहली चीज तो हमने यहाँ पर शो कर दी, लेकिन हमको ये भी शो करना है कि आर इक्वल टू एच पर ही आपका जो सरफेस एरिया है वो मिनिमम वैल्यू देगा। तो सबसे पहले क्या करिए, इसको तो दे दीजिए आप इक्वेशन नंबर वन, और इसको दोबारा से डिफरेंशिएट करेंगे क्योंकि सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाएंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, From equation first, equation first उठा लो यहाँ पर एज इट इज अपनी। ये क्या है, D S upon D R, D S upon D R equal to ये क्या है अपना two pi R, two pi R minus two V upon R square, right, यही है। अब इसको दोबारा से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा D square S upon D R square, two pi as it is, R को डिफ्रेंशिएट करेंगे आर के रिस्पेक्ट में हो जाएगा वन माइनस टू वी अपना कांस्टेंट एज इट इज। अब देखो आर स्क्वायर ये फिर से ऊपर जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा ना, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा minus two R minus two minus one, तो ये हो जाएगा minus two upon R cube. तो यहाँ लिख देंगे हम minus minus plus two upon R cube, right. Differentiate करते अपने को सबको आता ही है अब तो, ठीक है। सो ये हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, two pi as it is, two two jar four V upon R cube, तो ये आ गया D square, S upon D R square, ठीक है। तो ये हमने सेकंड डेरिवेटिव फाइंड कर लिया। अब हमको ये देखना है कि ये जो वैल्यू आई है ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव। सो आप खुद क्लियर देख पा रहे हैं which is greater than zero. लेकिन हमको क्या बोला गया है कि r इक्वल टू we पर, r इक्वल टू एच पर हमको फाइंड करना है। तो r की जगह पे अगर हम h रख भी दें, मान लो at r equal to h हमने रखा, क्योंकि r की वैल्यू क्या आई है, h आई है ना। सो यहाँ हमने लिखा d square s upon d r square equal to two pi plus four V upon R की जगह पे हमने एच कर दिया, h cube which is greater than zero. और हमको ये चीज पता है कि जो सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट होता है इसमें थोड़ा सा उल्टा चलता है कि अगर हमारा second order derivative greater than zero आ जाता है, मतलब यहाँ पर जो भी सरफेस एरिया है जिसको हमने डिफरेंशिएट किया है, तो यहाँ पर जो सरफेस एरिया है, टोटल सरफेस एरिया, उसकी मिनिमम वैल्यू होगी, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे अपन, खत्म, ठीक है। समझ गए बात को कि this shows that total surface area has minimum value at r equal to h, खत्म। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। क्या बोला जा रहा है, show that f of x equal to this function हमको दिया है is a strictly increasing function on this interval. तो strictly increasing, strictly decreasing, increasing decreasing, constant, इनकी जो कंडीशन थी वो क्या थी भाई, हमको ये चीज पता है कि फंक्शन का डेरिवेटिव अगर ग्रेटर देन जीरो है तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, फंक्शन का डेरिवेटिव अगर लेस देन जीरो है तो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। अगर फंक्शन का डेरिवेटिव इसके साथ, यानी अगर यहाँ इक्वल भी लग जाए, ग्रेटर के साथ इक्वल भी लग जाए तो सिर्फ और सिर्फ इंक्रीजिंग, और लेस देन के साथ इक्वल लग जाए तो सिर्फ और सिर्फ डिक्रीजिंग, राइट। और अगर इक्वल आ जाए तो हमारा जो फंक्शन रहेगा वो कांस्टेंट रहेगा। तो इतनी चीज अपने को पता है ऑलरेडी। अपन देखिए डिटेल में भी पूरा चैप्टर पढ़ चुके हैं, साथ ही मैंने One Shot भी कवर कराया था और उसके फॉर्मूले के लिए भी मैंने अलग से वीडियो कवर किया है, तो वहां से आप इन सारी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से कम समय में क्लियर कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट टू कॉन्सेप्ट। ओके, चलिए, सो देखिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन पे। हमको बोला जा रहा है कि ये जो फंक्शन है ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है इस इंटरवल में, तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ये कुछ भी शो करना है, सबसे पहले फंक्शन को डिफरेंशिएट करो।
सो, अपने पास फंक्शन क्या है, फंक्शन है अपना यहाँ पर टेन इनवर्स, ये है अपना sine x plus cos x या cos x plus sine x है, कोई दिक्कत नहीं है, cos x plus sine x लिख लेते हैं। चलो तो cos x plus sine x, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square, तो एक्स की जगह पे क्या है अपना cos x plus sine x, इसका स्क्वायर, और फिर चेन रूल से cos x plus sine x का करेंगे तो कॉस एक्स का जो है ये हो जाएगा अपना माइनस का साइन एक्स और प्लस साइन एक्स का हो जाएगा अपना कॉस एक्स। तो डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब देखना हमको क्या है, देखना हमको ये है कि इस इंटरवल में ध्यान दीजिए ओपन इंटरवल है, तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग कुछ भी बोला जाएगा तो यहाँ पर ओपन इंटरवल कहने का मतलब कि जीरो इसमें इंक्लूड नहीं है, पाई बाय फोर इसमें इंक्लूड नहीं है, बस जीरो और पाई बाय फोर की जो बीच की वैल्यू है वो यहाँ पर इंक्लूड है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, सबसे पहले तो इसको अपन को देखना है कि ये ग्रेटर देन जीरो है या लेस देन जीरो, इसके पहले थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, बेटर क्लैरिटी आएगी। चलो सो यहाँ पर एफ डैश एक्स, सबसे पहले तो इसको हम लिख लेते हैं कॉस एक्स माइनस का sine x, cos x positive है साइन एक्स नेगेटिव है, इसको हमने पहले लिख लिया, इसको बाद में लिख दिया, ये वन अपना एज इट इज। अब ध्यान दो कि यहाँ पर cos x plus sine x का होल स्क्वायर है तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दो, तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स प्लस ये हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर एक्स और फिर ये हो जाएगा टू आपका sine x, sine x into cos x. बात समझ में आ गई। अब एक चीज का ध्यान दो कि sine square x plus cos square x ये हो जाएगा वन आपका, और यहाँ पर फॉर्मूला लग जाएगा two sine theta cos theta sine two theta यानी साइन टू एक्स। तो यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फॉर्मूले लग गए हैं। So f dash x equal to ये हो जाएगा आपका देखो कॉस एक्स माइनस का sine x upon one plus one plus ये हो जाएगा आपका साइन का टू एक्स, राइट, और वन प्लस वन और ये हो जाएगा आपका टू एक्स, तो कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स अपॉन ये हो जाएगा two plus sine two x. अब हमको हमारे पास जो ये रिजल्ट आया है, अब हमको देखना है कि ये जो रिजल्ट है ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। इसको देखने के लिए सबसे पहले अपन इंटरवल पर चलेंगे कि जो इंटरवल अपने को दिया है ये दिया है zero to pi by four, तो इस इंटरवल के अंदर जो वैल्यूज है वो क्या है। तो सबसे पहली चीज तो अगर हम न्यूमरेटर की बात करें तो न्यूमरेटर में अगर देखा जाए तो कॉस एक्स में से साइन एक्स को हम माइनस करेंगे तो जरूरी क्या है पॉजिटिव होने के लिए कि कॉस एक्स अपना पॉजिटिव रहे, सॉरी कॉस एक्स अपना बड़ा रहे, कॉस एक्स अपना साइन एक्स से बड़ा रहेगा तभी तो अपने को पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी, राइट। सो यहाँ पर यहाँ लिखेंगे इन द इंटरवल, जो अपने पास इंटरवल है open interval zero to pi by two, pi by two है या पाई बाय फोर है, सॉरी पाई बाय फोर है, राइट, पाई बाय फोर। इस इंटरवल में हमको देखना है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि zero is less than x is less than pi by four, यानी x की वैल्यू जीरो और पाई बाय फोर के बीच में है, ना ही जीरो है ना ही पाई बाय फोर है। अब हमको ये चीज बहुत अच्छे तरीके से पता है कि इस इंटरवल में कॉस और साइन की अगर बात करें तो कॉस हमेशा साइन से बड़ा होता है, तो यहाँ लिखेंगे cos x is greater than sine x। अब जब cos x sin से बड़ा रहेगा तो ऑब्वियसली बड़े में से छोटा माइनस होगा तो ये पॉजिटिव ही रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि cos x minus sine x जो है इज ग्रेटर देन जीरो, मतलब कि पॉजिटिव है। डिनोमिनेटर की अगर आप बात करो तो साइन टू एक्स की बात करें तो साइन टू एक्स इस इंटरवल में पॉजिटिव रहेगा और पॉजिटिव में अगर आप टू ऐड करोगे तब भी ये पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे कि जो साइन टू एक्स है आपका, sine two x is greater than zero, कहने का मतलब हो गया two plus sine two x जो है ये ग्रेटर देन जीरो रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो अपना फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव जो अपन ने फाइंड किया, फाइंड किया था cos x minus sine x upon two plus sine two x, ये जो वैल्यू है ये अपनी ग्रेटर देन जीरो रहेगी, मतलब पॉजिटिव रहेगी। और इससे ये चीज क्लियर होती है कि हमारा जो फंक्शन है ये रहेगा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट और मैं क्लियर करना चाहूंगी, दो मिनट आपके लूंगी, दो मिनट भी पूरे नहीं लगेंगे, एक ही मिनट में खत्म करती हूँ ये बात को, कि कई बच्चे इस चीज में कंफ्यूज रहते हैं कि कई जगह हमको स्ट्रिक्टली, सॉरी इंक्रीजिंग पूछा है लेकिन हमारा फंक्शन तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आ रहा है। तो जब हमने इसका One Shot कवर किया था तब भी मैंने आपको ये चीज क्लियर करी थी कि अगर कोई फंक्शन आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो उसको आप इंक्रीजिंग कह सकते हो। ऑब्वियसली अगर आपका फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो वो इंक्रीजिंग होगा ही होगा। सेम डिक्रीजिंग के लिए कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग अगर है तो वो डिक्रीजिंग होगा ही होगा, लेकिन इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है। अगर आपका फंक्शन डिक्रीजिंग है तो आपको आप उसको स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं कह सकते, और अगर आपका फंक्शन सिर्फ और सिर्फ इंक्रीजिंग है तो आप उसको स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं कह सकते। ये चीज क्लियर रखिए अपने दिमाग में। तो यहां पर देखिए ये जो फंक्शन अपन ने यहां पर शो करा, क्योंकि ये ग्रेटर देन जीरो तो यहां लिख देंगे सो फंक्शन इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, ठीक है। अगर यहां पर सिर्फ और सिर्फ इंक्रीजिंग अकेला पूछा जाता तो ये फंक्शन इंक्रीजिंग भी होगा ही होगा, क्योंकि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। इस तरीके से ये क्वेश्चन होता है खत्म। इसमें हमने एक दो कॉन्सेप्ट भी देख लिए, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। सो, यहाँ पर क्लियर हो गया ना कि strictly increasing in this interval. Okay चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है find the intervals on which the function this is strictly increasing strictly decreasing. देखो इस तरह के क्वेश्चन कई सारे क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, जरूरी नहीं है कि सेम टू सेम क्वेश्चन ही चिपका दिया जाएगा। यहां पर आपका फंक्शन चेंज हो सकता है, ऑब्वियसली होता ही है। क्वेश्चन का जो पैटर्न है लेकिन यही रहेगा कि आपको इंटरवल पूछा जा सकता है फंक्शन का जिसमें आपका फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा। तो सबसे पहली चीज तो सीधी सी बात है कि ये जो आपका फंक्शन है, ठीक है, हमको ये चीज पता है कि फंक्शन के फर्स्ट डेरिवेटिव को अगर जीरो से इक्वेट कर दो तो हमको वो पॉइंट मिल जाएंगे जहां पर हमारा जो फंक्शन है ये इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग होगा। ओके, तो चलो करते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले हमारा ये फंक्शन है, फंक्शन को लिख लेते हैं। फंक्शन हमने लिखा थ्री एक्स की डिग्री फोर माइनस का फोर एक्स क्यूब माइनस का twelve x square plus five, ठीक है। तो सबसे पहले, पहला जो काम है वो ये है कि फंक्शन का डेरिवेटिव फाइंड करो और उसको जीरो से इक्वेट कर दोगे तो आपको वो पॉइंट मिल जाएंगे जहां पर आपका फंक्शन इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग हो सकता है, ठीक है। तो फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये हो जाएगा थ्री फोर जार ट्वेल्व एक्स की डिग्री फोर, फोर थ्री जार ट्वेल्व एक्स की डिग्री टू और ट्वेल्व टू जार ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स और फाइव का हो जाएगा जीरो डेरिवेटिव, ठीक है। इसके बाद इसमें से हम क्या कर सकते हैं, हम ट्वेल्व कॉमन निकाल सकते हैं, एक्स कॉमन निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका एक्स क्यूब माइनस का एक्स माइनस का टू, राइट। तो ये ट्वेल्व एक्स जो है ये तो अपना एज इट इज रहेगा, इसको अपन थोड़ा सा आ, इसके फैक्टर कर लेते हैं। एक मिनट, एक्स क्यूब, यहाँ एक्स क्यूब आएगा तो यहाँ एक्स स्क्वायर आएगा, ठीक है। चलो हाँ, सो यहाँ से अपन क्या करते हैं, इसके फैक्टर कर लेते हैं। तो टू वन जार टू, टू में से वन माइनस होगा तो टू आ जाएगा, तो ये हो जाएगा देखो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का एक्स और माइनस का टू। तो यहाँ पर खुद क्लियर देखें, ये two one jar two plus minus minus two में से वन माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस का एक्स। ओके चलो, तो ये हो जाएगा देखो ट्वेल्व एक्स, ठीक है। इन दोनों में से एक्स कॉमन लिया तो ये आ गया एक्स माइनस टू, यहाँ से कुछ कॉमन नहीं है मतलब वन कॉमन है तो ये आ जाएगा एक्स माइनस टू। ये तो एक सिंपल सी चीज़ है, ये तो आप कर ही लेंगे। ट्वेल्व एक्स ये हो जाएगा आपका एक्स माइनस टू और यहाँ से आ जाएगा आपका एक्स प्लस वन। तो ये आ गया फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो। तो फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करके हमने इसको इस तरीके से सिंप्लीफाई कर लिया जिससे कि हमको यहाँ पर एक्स की कुछ वैल्यू मिल सके। समझ गए बात को। तो यहाँ पर आप इसको जीरो से इक्वेट करेंगे जिससे हमको वो पॉइंट मिल जाएंगे जहां पर आपका फंक्शन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ पर अब लिखेंगे अपन now f dash x equal to zero, इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो ये हो जाएगा twelve x, x minus two, x plus one equal to zero. तो यहाँ से twelve x equal to zero हो जाएगा which is x equal to zero, x minus two equal to zero, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू आ जाएगा टू और x plus one equal to zero, तो यहाँ से आ जाएगा x equal to minus one. So यहाँ पर हमको तीन एक्स की वैल्यू मिल गई। और अगर एक नंबर लाइन आप ड्रॉ करें तो इस तरफ आता है माइनस इन्फिनिटी, इस तरफ आता है पॉजिटिव इन्फिनिटी। हमको पता है कि यहाँ हो जाएगा आपका जीरो, यहाँ हो जाएगा आपका माइनस वन और यहाँ रहेगा आपका टू। हमने क्या किया, ये जो एक्स की वैल्यू आई है इनको नंबर लाइन पर अपन ने मेंशन कर दिया। यहाँ रहेगा जीरो ऑब्वियसली, यहाँ रहेगा टू, यहाँ रहेगा माइनस वन, मतलब किस तरफ रहेगा ये अपन ने डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको तीन इंटरवल मिल गए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार इंटरवल मिल गए, इंटरवल मिल गए। अब तो आप चेक कर ही लेंगे कि किस इंटरवल में आपका फंक्शन इंक्रीजिंग है, किस इंटरवल में आपका फंक्शन डिक्रीजिंग है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहले इंटरवल से। तो यहाँ पर देखिए हमको स्ट्रिक्टली बोला है इसलिए हम ओपन इंटरवल लेंगे। देखो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए पूछा है और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग के लिए पूछा है, इसीलिए हम जो इंटरवल यहाँ पर लेंगे ये ओपन इंटरवल लेंगे, क्योंकि ओपन इंटरवल में हमारी ये वैल्यू और ये वैल्यू इंक्लूड नहीं होती, इनके बीच की वैल्यू इंक्लूड रहेंगी, राइट। सो चलिए चार इंटरवल हमारे पास आ गए, फटाफट लिख लेते हैं। Minus infinity to minus one, minus one to zero, zero to two और टू टू पॉजिटिव इन्फिनिटी, ये चार इंटरवल हैं। पहले इंटरवल की बात करते हैं at minus infinity to minus one, और इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि minus infinity is less than x is less than minus one, right. चलिए तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव आया था उसकी वैल्यू चेक करेंगे हम इस इंटरवल के अंदर कि पॉजिटिव आती है कि नेगेटिव। तो फंक्शन का जो फर्स्ट डेरिवेटिव है ये हम उठा लेते हैं, यहीं से उठा लेते हैं। ये रहा हमारे पास twelve x, x minus two, x plus one, twelve x, x minus two, x plus one, right. तो ये अपना था dy upon d x, या फिर इसको एफ डैश एक्स लिख लो, एफ डैश एक्स, राइट, ठीक है। अब देखिए हमको कैलकुलेट नहीं करना है कोई भी चीज, हमको सिर्फ इतना देखना है कि इस इंटरवल में ये पॉजिटिव वैल्यू देगा या नेगेटिव, हमको सिर्फ इतने से मतलब है। तो आप देखो माइनस वन से कोई छोटी वैल्यू आप देख लो, क्योंकि माइनस वन के बाद जितनी भी सारी छोटी वैल्यू है वो इसमें इंक्लूड है इस इंटरवल में। तो माइनस वन से जस्ट छोटी वैल्यू हमने माइनस टू उठा ली। अब आप एक चीज देखो कि यहाँ पर ट्वेल्व के साथ माइनस टू का मल्टीप्लाई होगा तो ये एक नेगेटिव वैल्यू देगा, फिर यहाँ पर माइनस टू माइनस टू आएगा तो यहाँ पर भी एक नेगेटिव वैल्यू आएगी, फिर माइनस टू प्लस वन होगा तो यहाँ पर भी एक नेगेटिव वैल्यू आएगी, और तीन माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो वो रहेगा आपका negative, minus minus plus, plus minus minus. तो ओवरऑल कहा जाए सो यहाँ पर हम ये चीज लिखेंगे कि ये भी आपका नेगेटिव आएगा, एक मिनट, ये भी आपका नेगेटिव नेगेटिव आएगा, ये भी नेगेटिव आएगा और ये भी नेगेटिव आएगा। तो इससे ये क्लियर हो जाता है कि ये जो है फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव इस इंटरवल में जो है ये हो जाएगा लेस देन जीरो, नेगेटिव रहेगा इसलिए लेस देन जीरो, और इस कंडीशन में आपका फंक्शन जो है ये रहेगा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, तो ये हो जाएगा आपका स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। ओके, क्लियर हो गई बात। अब दूसरा इंटरवल उठाते हैं, क्या था अपना इंटरवल, माइनस वन टू जीरो, तो यहाँ लिखेंगे अपन at minus one to zero, इसका मतलब क्या है कि minus one is less than x is less than zero, ठीक है। फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव हमको यहीं क्लियर दिख रहा है तो यहीं कहीं कर लेते हैं इसको। तो यहाँ हमने लिखा एफ डैश एक्स, ध्यान दें ट्वेल्व, अब जीरो से जस्ट छोटी वैल्यू तो माइनस वन है, अब इनके बीच की माइनस वन और जीरो के बीच की अगर हम वैल्यू लें तो हम लेंगे माइनस पॉइंट फाइव, ठीक है। जीरो से जस्ट छोटी वैल्यू माइनस पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर हमने रखा माइनस का जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। इसके बाद x की जगह पे हमने रखा माइनस का 0.5 माइनस का 2 और माइनस का 0.5 प्लस वन। बात समझे, हमने कहाँ रखा वैल्यू, फंक्शन के फर्स्ट डेरिवेटिव में, ये रहा, यहीं कहीं मैंने सारी वैल्यू रख दी। अब इसको कैलकुलेट हमको नहीं करना, हमको देखना है कि क्या वैल्यू आती है, पॉजिटिव की नेगेटिव। तो आप यहाँ पर देखें, इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एक नेगेटिव वैल्यू मिलेगी, राइट। इसके बाद माइनस टू और माइनस जीरो पॉइंट फाइव को ऐड करोगे तब भी आपको एक नेगेटिव वैल्यू ही मिलेगी। इसके बाद इन दोनों की बात करो तो वन में से पॉइंट फाइव माइनस होगा तो एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास प्लस, तो यहाँ से आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा। यानी यहाँ पर इस कंडीशन में फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव पॉजिटिव आ रहा है which is greater than zero, यानी इस कंडीशन में आपका फंक्शन रहेगा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। इस तरीके से देखना है। अब जो तीसरा इंटरवल है वो क्या है हमारे पास, जीरो टू टू, फटाफट से करेंगे तो जीरो टू टू, तो जीरो टू टू में देखें जीरो टू के बीच में वन आ रहा है, तो फंक्शन के फर्स्ट डेरिवेटिव में फटाफट से सारी वैल्यू रखते हैं। तो यहाँ पर क्या फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव क्या है अपना, twelve x, x minus two, x plus one. और देखिए अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि वीडियो थोड़ा स्लो जा रहा है तो आपके पास ऑप्शन है वीडियो की प्लेबैक स्पीड बढ़ाकर आप आराम से इसको फास्ट करके देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जीरो और टू की बात कर रहे हैं, जीरो और टू के बीच की वैल्यू, तो जीरो और टू के बीच में एक सिंपल सी वैल्यू वन आती है, तो यहाँ पर आपने रखा ट्वेल्व इंटू वन, ठीक है, ट्वेल्व, और यहाँ आपने रखा वन, यहाँ पर वन माइनस टू और यहाँ पर वन प्लस वन। तो हमको ये चीज़ पता है कि ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, तो सीधी सी बात है ये आना है आपका negative which is less than zero, मतलब कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। ओके, चलो अगले इंटरवल पे चलते हैं, टू टू इन्फिनिटी। सो अब हमको क्या करना है, ये जो हमारे पास इंटरवल है टू और इन्फिनिटी के बीच का, तो यहाँ पर देखना है कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव। तो टू से एक बड़ी वैल्यू उठा लो आप थ्री, तो हमने थ्री उठाया, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेल्व इंटू थ्री, यानी पॉजिटिव ही तो है ना, तो थ्री माइनस टू और ये आ गया थ्री प्लस वन। सो यहाँ पर आप देखो ये प्लस का आएगा, थ्री माइनस टू भी प्लस का आएगा, थ्री प्लस वन भी प्लस का आएगा, which is greater than zero. यहाँ पर आ गया आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। तो बस आप इंटरवल उठाइए, बता दीजिए कि इस इंटरवल में आपका फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, इस इंटरवल में आपका फंक्शन स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी में पूछा गया है आपको आंसर, ठीक है। तो पहला वाला है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं अपन प्रॉपर तरीके से कि ए में आपको पूछा था स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और बी में आपको पूछा था स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, ठीक है। तो बता देते हैं इंक्रीजिंग, तो कौन सा इंटरवल इंक्रीजिंग था, ये रहे आपके चार इंटरवल। तो एक इंक्रीजिंग वाला ये रहा आपका और एक इंक्रीजिंग वाला ये रहा। कौन कौन से हैं देख लीजिए आप, माइनस वन जीरो और टू इनफाइनाइट।
Minus one zero union two और इनफाइनाइट। तो ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग के लिए। अब बात करते हैं डिक्रीजिंग की, तो डिक्रीजिंग का पहला वाला अपना ये रहा, ये वाला डिक्रीजिंग का माइनस इन्फिनिटी माइनस वन और जीरो टू। तो आई होप बात क्लियर हुई होगी। इस तरीके से हमने बता दिया कि इस इंटरवल में आपका जो फंक्शन है ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है और इस इंटरवल में आपका फंक्शन जो है ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, और हमको इंटरवल्स भी फाइंड करने थे जो कि हमने फाइंड कर लिए। तो तरीका जो है वो सेम है किसी भी इस तरह के क्वेश्चन को करने का, बस उस चीज को पकड़ के रखिए, कॉन्सेप्ट को पकड़ के रखिए, क्वेश्चन फंक्शन किस तरीके का भी चेंज होके आ जाए आप हर क्वेश्चन आराम से कर लेंगे, जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। सो यहाँ पर भी वही सेम टाइप का क्वेश्चन है, हमको इंटरवल फाइंड करना है इस फंक्शन के लिए जिसमें आपका function strictly increasing strictly decreasing है। तो इस तरीके के क्वेश्चन तो चेंज करके पूछे ही जाएंगे, इसीलिए इस तरीके के जितने भी क्वेश्चन है सब लगा लेना। चलो तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। फंक्शन क्या है अपने पास? फंक्शन है आपके पास थ्री एक्स की degree four upon ten minus four x cube upon five minus का three x square plus thirty six x upon five plus eleven. तो सबसे पहले अपने को इंटरवल्स फाइंड करने हैं, तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसको डिफरेंशिएट करेंगे फटाफट से। तो फंक्शन को डिफरेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा three four ज़ार twelve x cube upon ten minus four three ज़ार twelve x square upon five minus का थ्री टू ज़ार सिक्स एक्स प्लस ये हो जाएगा thirty six upon five, x का हो जाएगा वन, इलेवन का हो जाएगा जीरो। अब यहाँ पर क्या किया जाए तो थोड़ा सा देखा जाए तो two six ज़ार twelve, two five ज़ार टेन हो गया ये, तो ये f dash x equal to ये हो गया आपका six x cube upon five minus का twelve x square upon five minus का six x plus thirty six upon five. अब देखिए यहाँ पर आप देखें तो इसके डिनोमिनेटर में अकेला फाइव नहीं, बाकी तो सभी के डिनोमिनेटर में फाइव है, तो अगर एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर लिया जाए तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स क्यूब माइनस का twelve x square six five ज़ार thirty x plus thirty six पूरे के अपॉन में फाइव। ठीक है, और एक चीज और अगर आप ध्यान से देखो तो सभी जगह से हम सिक्स भी कॉमन ले सकते हैं, तो कॉमन ले लो सिक्स, तो यहाँ पर हमने सिक्स कॉमन लिया, अपॉन में फाइव बाहर कर दो तो ये आ जाएगा आपका, लीजिए आ गया। अब अपने को क्या करना है, फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव हमने फाइंड कर लिया, उसको सिंप्लीफाई भी कर दिया। अब अपना अगला काम ये है कि अपन यहाँ से x की वैल्यूज फाइंड करें, मतलब इसके फैक्टर कर लें तो काम बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो अपनी, यहाँ पर आपको जो पॉलिनोमियल दिख रहा है ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको हम डिवाइड करके देखेंगे। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो अगर आप इसको x प्लस टू से डिवाइड करो तो आपका काम बनते दिख रहा है। देखो हमने x प्लस टू से, ये थोड़ा सा रफ वर्क जो है वो मैं कर रही हूँ यहाँ पर, इसलिए मैं इसको अलग कलर से कर लेती हूँ। तो x प्लस टू को आप x प्लस टू से आप इसको डिवाइड करो, अगर पूरा डिवाइड हो गया मतलब ये इसका फैक्टर है, तो एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स।
ये कैसे पता चला, क्योंकि यहाँ पर खुद हमको क्लियर दिख रहा है कि यहाँ पर आप डिवाइड करोगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर और ये यहाँ पर टू चाहिए तो यहाँ पर ये एक्स प्लस टू से अपना काम बनते दिख रहा है और ऑब्वियसली पॉजिटिव लेंगे क्योंकि ये माइनस साइन तो अपने पास यहाँ पर है ही, तो वो तो हो ही जाएगा काम। चलो तो यहाँ पर अपन डिवाइड करते हैं तो यहाँ अपने को चाहिए एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर आ गया आपका एक्स क्यूब। अब टू से आप एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा आपका टू एक्स स्क्वायर, राइट। ये माइनस, ये माइनस, ये कैंसिल, इसके बाद ये हो जाएगा आपका माइनस का फोर एक्स स्क्वायर, डिवाइड करते तो अपने को आता ही है, क्लास नाइन से सीख रहे हैं अपन, ठीक है। माइनस का फाइव एक्स और प्लस का सिक्स। अब देखिए एक्स स्क्वायर चाहिए और माइनस का फोर, तो माइनस का फोर और एक्स चाहिए जिससे कि अपने को माइनस फोर एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। टू का माइनस फोर में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का फोर टू ज़ार एट एक्स हो जाएगा। अब इसको अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये प्लस का, ये प्लस का, ये कैंसिल, माइनस प्लस का एट और फाइव, तो ये हो जाएगा आपके पास थ्री एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। इधर आप सॉरी इधर आप थ्री का मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स और टू थ्री ज़ार ये हो जाएगा सिक्स, लीजिए। तो रिमाइंडर जो है आपका ये आ गया जीरो, पूरी तरीके से डिवाइड हो गया है, मतलब x प्लस टू जो है ये इसका डिवाइजर है। तो अगर आप इन दोनों का मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपको ये मिल रहा है, तो आपका काम बन गया। लीजिए, तो चलिए यहाँ पर अपन आगे काम करते हैं। सो यहाँ पर ये जो अपना एफ डैश एक्स है ये क्या हो जाएगा आपका, देखो बाहर क्या था six upon five, six upon five अपना पहले से था, और अगर अपन मल्टीप्लाई करें एक्स प्लस टू का और x square minus four x plus three का, तो अपने को ऑब्वियसली ये मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब इसको अपन आराम से ये स्क्वायर जो अपना ये मिल गया है अपने को, तो ये इसको तो अपन आराम से कर ही लेंगे। चलो so f dash x equal to six upon five x plus two, तो यहाँ पर देखा जाए तो थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री और वन हो जाएगा फोर, तो ये देखो एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का एक्स प्लस का थ्री, तो थ्री वन ज़ार थ्री माइनस माइनस प्लस थ्री और वन फोर हो जाएगा, ठीक है। आराम से इसके फैक्टर अपने को मिल जाएंगे। तो ये एक्स प्लस टू अपना एज इट इज़ है, यहाँ पर से एक्स कॉमन लिया तो ये आ गया आपका एक्स माइनस थ्री, यहाँ से माइनस का वन कॉमन लिया तो ये आ जाएगा आपका एक्स माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा आपका six upon five x plus two x minus one x minus three. अब आराम से एक्स की वैल्यू मिल जाएंगी, ठीक है। तो फंक्शन का जो ये जो है फर्स्ट डेरिवेटिव, ये अपन ने फाइंड तो बहुत पहले ही कर लिया, लेकिन इसको इस तरीके से इतना सिंप्लीफाई कर देना है जिससे अपने को एक्स की कुछ वैल्यू मिल जाए, और यही जो एक्स की वैल्यू रहेंगी ये अपनी क्रिटिकल वैल्यू होती है। क्रिटिकल वैल्यू अगर आपको मिल गई तो आपका काम वहीं बन गया, मतलब वहां से आपको इंटरवल्स मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए सो यहाँ अपन क्या लिखेंगे कि नाउ अब इसको इक्वेट करेंगे जीरो से, तो now f dash x equal to zero, इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि इसका काम अभी अपने को आएगा। तो देखो ये six upon five x plus two x minus one x minus three equal to zero, zero से इक्वेट कर दिया। अब सीधी सी बात है कि सिक्स अपॉन फाइव तो ये अपना कांस्टेंट है, ये तो जीरो के इक्वल होना नहीं है, तो ये तो काम गया। ये x plus two equal to zero करोगे तो x की वैल्यू आ गई यहाँ से माइनस का टू, ठीक है। X minus one equal to zero करोगे तो x की वैल्यू यहाँ से आ गई one, x minus three equal to zero करोगे तो x इक्वल टू क्या आ गया थ्री। तो यहाँ पर x की अपने को तीन वैल्यू मिल गई हैं, ठीक है। चलिए सो यहाँ पर अपन एक नंबर लाइन बना देते हैं। सीधी सी बात है कि इस तरफ आएगा पॉजिटिव इन्फिनिटी, इस तरफ आएगा नेगेटिव इन्फिनिटी, मतलब यहाँ रहेगा माइनस टू, यहाँ रहेगा वन, यहाँ रहेगा थ्री। कितने इंटरवल मिल गए, वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर भी चार इंटरवल मिले हैं, चारों में वही सेम कहानी चेक करना है अपने को फटाफट से। तो इससे पिछला क्वेश्चन अपन ने बड़े इत्मीनान से किया था, अब इसको फटाफट से करेंगे। तो पहला इंटरवल उठा लीजिए, माइनस इन्फिनिटी माइनस टू, और यहाँ पर भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग पूछा है, इसलिए ओपन इंटरवल लेंगे। अब इसमें फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव क्या है अपना, six upon five x plus two x minus one x minus three. तो देखिए इस इंटरवल की अगर बात करें तो माइनस टू से और छोटी वैल्यू माइनस थ्री आएगी, तो यहाँ पर माइनस थ्री अपन रख के देखते हैं। तो six upon five minus three plus two minus three minus one minus three minus three. तो सीधी सी बात है सिक्स अपॉन फाइव तो ठीक है, माइनस थ्री प्लस टू ये आएगा negative value, minus three minus one आएगी नेगेटिव वैल्यू, और माइनस थ्री माइनस थ्री भी आएगी आपकी नेगेटिव वैल्यू। तो आप खुद क्लियर देख रहे हैं तीन नेगेटिव साइन है, मतलब कि ये लेस देन जीरो आएगा, क्योंकि ये आएगा आपका नेगेटिव लेस देन जीरो, तो यहाँ आ जाएगा आपका स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। ओके चलिए नेक्स्ट इंटरवल क्या है, minus two one, minus two one, ठीक है, यही अपना फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव है, ठीक है। तो माइनस टू माइनस वन के बीच की वैल्यू, तो माइनस वन से एक छोटी वैल्यू ले लो, जीरो ले लो, माइनस टू माइनस वन के बीच में जीरो तो आएगा ही आएगा। तो जीरो भी अगर आप रख के देखते हो तो सिक्स अपॉन फाइव अपना एज इट इज है, zero plus two, zero minus one, zero minus three. तो आप देखो कि six upon five as it is, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, तो एक प्लस दो माइनस मतलब पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, क्योंकि माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, यानी positive which is greater than, oh sorry less than नहीं, ग्रेटर देन जीरो। सो यहाँ पर क्या आ जाएगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, ठीक है। चलिए अगला इंटरवल क्या है आप, अपना यहाँ पर वन थ्री और फिर थ्री इन्फिनिटी। तो वन और थ्री के बीच में अपना क्या आ रहा है, टू आ रहा है, तो यहाँ पर फटाफट से टू रख के देखेंगे एफ डैश एक्स की जगह पे। तो यहाँ पर सिक्स अपॉन फाइव एक्स की जगह पे यहाँ हमने रखा टू, टू प्लस वन, यहाँ आ जाएगा टू माइनस वन, यहाँ आ जाएगा टू माइनस थ्री। तो आप देखें six upon five as it is, two plus one ये आएगा पॉजिटिव, टू माइनस वन भी अपना आएगा पॉजिटिव, टू माइनस थ्री आएगा नेगेटिव। तो यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ये टोटल आपको देगा एक negative value which is less than zero. So यहाँ से आपको मिल जाएगा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। अगला इंटरवल है आपका थ्री इन्फिनिटी।
सो फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव में अपन वैल्यू रखेंगे सिक्स अपॉन फाइव अपना एज इट इज। थ्री और इन्फिनिटी के बीच की वैल्यू बात करें तो थ्री के जस्ट बाद वाली वैल्यू फोर ले लेते हैं। तो यहाँ आ जाएगा देखो फोर प्लस वन क्योंकि एक्स प्लस वन है, फिर एक्स माइनस वन है और यहाँ पर फिर क्या है एक्स माइनस थ्री है, तो एक्स की जगह पे अपन ने क्या लिया है फोर माइनस थ्री। अब देखते हैं six upon five as it is, four plus one positive, four minus one positive, four minus three positive which is obviously positive. So ये आ जाएगा अपना positive value which is greater than zero, तो यहाँ अपने को मिलेगा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। तो बस अब पूरा सार अपने को लिखना है कि कौन से इंटरवल में स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, कौन से इंटरवल में स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। चलिए सो, देखें जरा कहाँ से, यहाँ से स्टार्ट किया था अपन ने, तो strictly decreasing minus infinity minus two, और <clears throat> इसके बाद इंक्रीजिंग में माइनस टू माइनस वन है, माइनस टू वन है, sorry minus two one, right, one three decreasing में है और इसके बाद वन थ्री डिक्रीजिंग में है और थ्री इन्फिनिटी इंक्रीजिंग में है। दैट्स इट, इतना करना है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। चलो सो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, find the slope of the normal <clears throat> to the curve this x equal to this y equal to this at theta equal to pi by two. देखो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, हमको क्या बोला जा रहा है स्लोप ऑफ नॉर्मल। तो स्लोप ऑफ नॉर्मल के लिए क्या चाहिए, स्लोप ऑफ टेंजेंट, क्योंकि टेंजेंट का जो स्लोप होता है उसी का वन अपॉन स्लोप ऑफ टेंजेंट जो है वही होता है स्लोप ऑफ नॉर्मल। कोई बात नहीं है, सबसे पहले अपने को क्योंकि ये application of derivatives, तो डेरिवेटिव का यूज करके सबसे पहले अपन क्या करेंगे, स्लोप ऑफ टेंजेंट फाइंड करेंगे, जिसके लिए हमको चाहिए dy upon d x. But यहाँ पर देखो ये पैरामेट्रिक फॉर्म है, एक्स और वाई दोनों ही थीटा पर डिपेंड है, तो वाई को एक्स को दोनों को ही थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना होगा। सो यहाँ पर सबसे पहले एक्स इक्वल टू क्या है, one minus a sine theta, इसको डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो d x upon d theta equal to one का हो जाएगा zero minus a as it is sine theta का हो जाएगा cos theta, right. Y equal to क्या है अपना b cos square theta, so इसको करेंगे अपन d y upon d theta, तो देखो बी कॉस स्क्वायर थीटा, तो कॉस स्क्वायर थीटा का सबसे पहले तो हो जाएगा टू कॉस थीटा, फिर चेन रूल से कॉस थीटा का करेंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस का साइन थीटा। लीजिए ये आ गया। अब अपन आराम से d y upon d x find कर सकते हैं, तो d y upon d x equal to क्या हो जाएगा अपना d y upon d theta upon d x upon d theta, value रख दो minus two b cos theta sine theta upon minus का a cos theta. Simple, minus से माइनस कैंसिल, इसके बाद कॉस थीटा से कॉस थीटा कैंसिल, बचा क्या आपके पास two b sine theta upon a, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर आगे हमको ये बोला जा रहा है कि हमको जो नॉर्मल का स्लोप फाइंड करना है वो किस पर फाइंड करना है, theta equal to pi by two पर। लेकिन अभी आप देखें d y upon d x यानी स्लोप ऑफ टेंजेंट हमने फाइंड किया है, लेकिन theta equal to pi by two पर। तो सबसे पहले यहाँ पर देखें हम यहाँ लिखेंगे स्लोप ऑफ टेंजेंट, तो slope of tangent, slope of tangent हमारा यहाँ पर at theta equal to pi by two. So यहाँ पर देखें dy upon d x at theta equal to pi by two, तो देखो यहाँ पर two b upon a sine theta की जगह पे क्या आ जाएगा अपना पाई बाय टू, और हमको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि साइन पाई बाय टू होता है वन, तो ये हो जाएगा टू बी अपॉन ए। लेकिन ध्यान दें कि ये dy upon d x यानी स्लोप ऑफ टेंजेंट फाइंड किया, हमको चाहिए स्लोप ऑफ नॉर्मल। सो यहाँ पर हम फाइंड करेंगे अब slope of normal, slope of normal. तो स्लोप ऑफ नॉर्मल का फॉर्मूला क्या होता है, minus one upon slope of tangent, जिसको हम शो करते हैं dy upon d x से। तो यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए फटाफट से, तो minus one upon slope of tangent अपना आया है टू बी अपॉन ए, जो कि हो जाएगा minus a upon two b, और ये आ जाता है आपका आंसर। ओके क्लियर, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है find the point on the curve this at which the equation of tangent is y equal to x minus eleven. देखो इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस करके, ठीक है। तो हमको ये बोला जा रहा है कि हमको वो पॉइंट फाइंड करना है कर्व पर at which the equation of tangent is this, यानी कि इस कर्व को ऑब्वियसली ये टेंजेंट जो है ये टच करके जा रही है जिस भी पॉइंट पर, वो पॉइंट हमको फाइंड करना है। तो सीधी सी बात है कि हमको टेंजेंट दी है और इस कर्व की अगर बात करें तो इस कर्व को टेंजेंट टच कर रही है, तो सीधी सी बात है इससे जो हमको स्लोप मिलेगा वही तो हमारे टेंजेंट का स्लोप रहेगा ना, तो इस तरीके से घुमा के दिया जाता है। चलो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमको कर्व की इक्वेशन दी है, equation of curve, equation of curve. और देखिए डिटेल में पूरा पढ़ चुके हैं सारे कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट को यहाँ पर अपन रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि अपन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर रहे हैं, तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑब्वियसली क्लियर होने चाहिए तभी जाके क्वेश्चन हम कर पाएंगे। चलो सो इक्वेशन ऑफ कर्व हमको दिया है y equal to x cube minus का इलेवन एक्स प्लस का फाइव। इसको डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ये हो जाएगा आपका dy upon d x equal to three x square minus का इलेवन और फाइव का हो जाएगा जीरो। बट हमको यहाँ पर एक चीज दी गई है, टेंजेंट की इक्वेशन दी गई है, और टेंजेंट की इक्वेशन से अपन स्लोप फाइंड कर सकते हैं ना, बिल्कुल कर सकते हैं। सो यहाँ पर अपन लिखेंगे क्या, equation of tangent, equation of tangent जो है ये y इक्वल टू है x minus one, x minus eleven sorry. अब इसको अगर आप y equal to m x plus c से कंपेयर कर दो तो यहाँ से आपको m दिख रहा है, क्या आ रहा है, कुछ नहीं है, मतलब इसके मल्टीप्लाई में वन है। सो यहाँ से आपको m मिल गया वन स्लोप, और ये भी तो स्लोप ही है, तो दोनों आपस में ऑब्वियसली इक्वल होंगे, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे कि Slope of tangent dy upon dx equal to m। अभी अपन ने dy upon dx कितना फाइंड किया है, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन इक्वल टू, और स्लोप फाइंड किया है अपन ने टेंजेंट की इक्वेशन से वन। सो यहाँ से यह आ जाएगा three x square minus eleven उधर जाएगा प्लस का इलेवन, इलेवन प्लस वन हो जाएगा twelve, x square equal to three four jar twelve, और एक्स इक्वल टू यह आ जाएगा प्लस माइनस टू। एक्स की दो वैल्यू आ गई। अब एक्स की दो वैल्यू आई तो ऑब्वियसली वाई की भी दो वैल्यू आई, क्योंकि हमको वो पॉइंट फाइंड करना है जहां पर टेंजेंट जो है वो कर्व को टच कर रही है, सिंपल, ठीक है। सो यहाँ पर y की वैल्यू फाइंड करेंगे, y की वैल्यू ऑब्वियसली कहाँ से फाइंड करेंगे, देख रहे हैं आप, ये हमारे कर्व की इक्वेशन है, तो x cube minus eleven x plus five, x cube minus eleven x plus five. तो यहाँ पर सबसे पहले प्लस टू रखते हैं, तो y equal to two two jar four, four two jar eight, eleven two jar twenty two plus का फाइव, और यहाँ पर भी रखते हैं y इक्वल टू माइनस का टू, तो माइनस टू का क्यूब करोगे तो माइनस का एट, और इलेवन टू जार ये आ जाएगा ट्वेंटी टू प्लस का और ये प्लस का फाइव। तो दो पॉइंट हमको मिल गए, लेकिन अब हमको ये चेक करना है कि इन दोनों पॉइंट की अगर बात करें, क्योंकि यहाँ पर हमको टेंजेंट की इक्वेशन दी गई है, तो जरूरी ये है कि ये दोनों पॉइंट जो हैं ये किसको सेटिस्फाई करने चाहिए, हमारी टेंजेंट की जो इक्वेशन है उसको भी सेटिस्फाई करने चाहिए और जो हमारी कर्व की इक्वेशन है उसको भी सेटिस्फाई करनी चाहिए। क्योंकि सीधी सी बात है, देखो इस तरीके से कर्व है, इस तरीके से टेंजेंट पास हो रही है, ठीक है, और ये पॉइंट है, तो आप देख रहे हैं कि कर्व पर भी ये पॉइंट है, टेंजेंट पर भी ये पॉइंट है, यानी दोनों का ये कॉमन पॉइंट है, यानी दोनों इक्वेशन को ये सेटिस्फाई करना चाहिए। तो कौन सा पॉइंट करता है देखते हैं अपन। तो अपनी इक्वेशन क्या है, x cube eleven x plus five, तो ये तो ठीक है। क्या है अपनी टेंजेंट की इक्वेशन, ये देख रहे हैं y equal to x minus eleven, तो रख के देखते हैं फटाफट से। तो equation of tangent, equation of tangent क्या है अपनी, y equal to x minus eleven, x minus eleven ही है ना, राइट, यही है, ठीक है। अब पॉइंट रख के देखते हैं। सबसे पहले अपन आ, क्या रखते हैं, टू और माइनस नाइन, दो पॉइंट है, और दूसरा पॉइंट है माइनस का टू और नाइनटीन, ठीक है। तो रखते हैं, तो यहाँ पर रखेंगे y की जगह पे हमने रखा minus nine equal to x की जगह पे टू माइनस इलेवन, तो minus nine eleven minus two minus nine, obviously ये बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर रखेंगे x की जगह पे हमने रखा नाइनटीन इक्वल टू, इसकी जगह पे माइनस टू माइनस इलेवन, तो nineteen equal to obviously minus का थर्टीन जो कि इक्वल नहीं है, तो ये वाला पॉइंट अपना नहीं है, पॉइंट अपना ये है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे so point on the curve, ठीक है, चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। सो, क्या बोला जा रहा है, find the equation of the tangent to the curve this which is parallel to the line this. Simple है, कोई दिक्कत नहीं। हमको क्या बताना है, equation of the tangent, tangent की इक्वेशन बताना है। तो टेंजेंट की इक्वेशन हम कैसे फाइंड करते हैं, यहाँ पर डेरिवेटिव का यूज करके y minus y one equal to slope of tangent. Slope of tangent क्या होता है, dy upon D x और x माइनस एक्स वन। ठीक है, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट चाहिए सबसे पहले तो, तो find the equation of the tangent to the curve. इस कर्व के लिए अपने को टेंजेंट की इक्वेशन चाहिए which is parallel to the line this. अब सीधी सी बात है, देखो एक बात बताओ, ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस, ठीक है, और कोई लाइन है इस तरीके से, मान लो कोई कर्व है, ये कर्व है, इस तरीके से ये टेंजेंट जा रही है और इसी के पैरेलल कोई लाइन है। तो हमको ये चीज पता है कि अगर दो लाइन पैरेलल हैं, क्लास 11 से हम ये सीख कर आ रहे हैं स्ट्रेट लाइंस में कि अगर दो लाइन पैरेलल हैं तो दोनों लाइन का स्लोप इक्वल होगा। कहने का मतलब ये है कि इस कर्व की अगर हम बात करें तो इस कर्व पर जो भी टेंजेंट है उसका स्लोप और ये जो पैरेलल लाइन है इससे हमको जो स्लोप मिलेगा वो क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, क्योंकि पैरेलल है ये लाइन। समझ गए बात को? चलो तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, कर्व की इक्वेशन क्या है अपने पास, कर्व अपने पास है y equal to root five x minus का थ्री माइनस का टू। ठीक है, डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो dy upon d x equal to ये हो जाएगा one upon two root five x minus three. देखो भाई रूट एक्स का अपने को पता है one upon two root x होता है, तो कोई भी रूट एक्स आ जाएगा, ऐसे कर लो चेन रूल लगा दो फाइव एक्स माइनस थ्री में, तो फाइव एक्स का हो जाएगा आपका फाइव और थ्री का हो जाएगा जीरो। माइनस टू की बात करें, माइनस टू को डिफ्रेंशिएट करोगे तो जीरो। तो इस तरीके से ये आ गया अपना d y upon d x. ठीक है, अब यहाँ पर लिखेंगे कि अपने को ये चीज गिवन है कि given tangent is parallel to the line, किस लाइन के पैरेलल है, four x minus two y plus का थ्री इक्वल टू जीरो। तो इसको y equal to m x plus c के फॉर्म में ले आओ आप, तो माइनस का टू वाई यहीं रहने दो, फोर एक्स उधर जाएगा तो माइनस का फोर एक्स हो जाएगा, माइनस का थ्री हो जाएगा, y इक्वल टू ये हो जाएगा टू टू ज़ार फोर और ये हो जाएगा प्लस का थ्री अपॉन टू। तो ये कौन सा फॉर्म बन गया, यहीं साइड में लिख देती हूँ मैं, y equal to m x plus c. तो m यहाँ पर क्या है, टू है, तो यहाँ से स्लोप मिल गया, तो यहाँ लिखेंगे slope of line m one लिख लेते हैं अपन इसको, टू आ गया, ठीक है, या फिर इसको एम टू लिख देते हैं। और ये अपना स्लोप अपन ने फाइंड किया था एम वन, जो कि अपन ने इस कर्व पर जो टेंजेंट है उसका स्लोप फाइंड किया, तो ऑब्वियसली दोनों इक्वल होंगे क्योंकि दोनों पैरेलल हैं। तो यहाँ लिखेंगे कि since Tangent and line are parallel, so slopes are equal, दोनों के ही स्लोप इक्वल होंगे। तो यहाँ पर अपना m1 equal to m2 होना चाहिए। तो dy upon dx अपन ने फाइंड किया था, ये रहा five upon two root five x minus three, five upon two root five x minus का थ्री इक्वल टू एम टू अपना कितना आया था यहाँ पर, ये आ गया था टू। इसको सॉल्व कर लो, x की वैल्यू आपको मिल जाएगी और उसी से अपन फिर y की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, राइट। चलो, सो यहाँ पर देखो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो five equal to two two jar four root five x minus का थ्री, बोथ साइड स्क्वायर कर दो तो five five jar twenty five, four four jar sixteen, four four jar sixteen और इसका हो जाएगा फाइव एक्स माइनस का थ्री, ठीक है। तो सिक्सटीन और इधर बुला लेते हैं तो ये हो जाएगा twenty five upon sixteen, five x minus का थ्री और माइनस थ्री इधर आ जाएगा तो twenty five upon sixteen plus का थ्री इक्वल टू फाइव, और यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा तो ये हो जाएगा twenty five forty eight upon sixteen equal to five x, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका seventy three upon sixteen equal to five x, तो फाइव का सिक्सटीन में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये एक्स इक्वल टू आ जाएगा seventy three upon sixteen five jar eighty, तो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी। अब आराम से आप वाई की वैल्यू फाइंड कर लो, तो वाई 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 कहाँ रहा, ये रहा, ये, ठीक है, क्योंकि यही अपनी कर्व की इक्वेशन है। तो root five x minus three minus two, okay. तो चलो इसमें वैल्यू रखेंगे तो x की ये वैल्यू आई, इसको वैल्यू रखेंगे और अपन x की y की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो y equal to root five, x की जगह पे आ गया seventy three upon eighty minus three और ये माइनस टू अपना एज इट इज, ठीक है, इससे कैंसिल कर दो, ठीक है, ये आ जाएगा आपका seventy three upon sixteen minus का थ्री और ये माइनस टू बाहर है, इसको और सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो थोड़ी सी कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है, ठीक है। सो y की वैल्यू भी आ गई, x की वैल्यू भी आ गई, यहाँ लिख लेते हैं। सो, हमको x और y की वैल्यू मिल गई। अब हमको क्या फाइंड करना है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करना, find the equation of the tangent. तो देखो वो पॉइंट मिल गया, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, स्लोप हमारे पास है, अब आराम से हम जो टेंजेंट है उसकी इक्वेशन फाइंड कर देंगे। सो यहाँ लिखेंगे, और स्लोप अपने को अपने पास है ही, स्लोप क्या था अपना टू था, या फिर इसको d y upon d x भी आप कह सकते हो, ठीक है। चलो सो यहाँ लिखेंगे equation of tangent, y minus y one m x minus x one. तो बस फॉर्मूले में वैल्यू रखिए, इसको सिंप्लीफाई करिए, काम खत्म। तो देखिए जो कैलकुलेशन है वो तो आप खुद कर सकते हैं। इस तरीके से हमने क्या किया, लीजिए ये पूरी अपन ने जो अपनी इक्वेशन थी उसकी सारी के सारी स्टेप्स हैं, हमने जो टेंजेंट है उसकी इक्वेशन फाइंड कर ली। तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया था कि जो टेंजेंट है हमारी, जो कर्व को टच कर रही है, जो टेंजेंट है और एक लाइन दोनों पैरेलल थे, तो हमारा यही काम आसान हो गया, हमको अलग से स्लोप फाइंड करने की जरूरत नहीं रही, क्योंकि लाइन के पैरेलल हमारी टेंजेंट थी, तो लाइन से जो हमको स्लोप मिला वही हमारी टेंजेंट का स्लोप हो गया, काम खत्म। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, find the points on the curve this where the tangent is parallel to x axis. देखिए यहाँ पर अब क्या बोला जा रहा है कि हमको पॉइंट फाइंड करना है on the curve this where the tangent is parallel to x axis. Tangent x axis के पैरेलल, समझिएगा बात को, इस तरीके से हमारे एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हैं। लेट सपोज कि इस तरीके से हमारा कोई कर्व है और इस तरीके से हमारी टेंजेंट है। अब जब टेंजेंट हमारे एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो यहीं से हमको क्लियर हो जाना चाहिए कि जो स्लोप ऑफ टेंजेंट है, देख रहे हैं स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगा, जीरो। समझ गए बात को? तो यहाँ पर स्लोप ऑफ टेंजेंट अपना जीरो है, ये अपने को इनडायरेक्ट वे में यहाँ पर दिया गया है, जिसका यूज करके हम वो पॉइंट फाइंड कर सकते हैं जो कि कर्व को टच कर रहा है। तो पॉइंट फाइंड करना है सिंपली, बस और कुछ फाइंड नहीं करना। तो चलो सबसे पहले इक्वेशन ऑफ द कर्व, तो ये इक्वेशन ऑफ द कर्व है, यहाँ से अपन इसको डिफरेंशिएट करेंगे जिससे अपने को स्लोप मिल जाएगा, लेकिन स्लोप ऑफ टेंजेंट अपना जीरो है। इसका रीजन क्या है कि वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है अपनी टेंजेंट, ठीक। चलो तो ये हो जाएगा टू एक्स, वाई का करोगे तो टू वाई और d y upon d x, two x का हो जाएगा माइनस टू, बाकी थ्री का हो जाएगा जीरो, इक्वल टू अपना जीरो। यहाँ से इसमें से टू अगर अपन कॉमन निकाल लें तो ये हो जाएगा x plus y d y upon d x minus one equal to zero. So यहाँ से ये आ जाएगा d y upon d x, तो ये हो जाएगा प्लस का वन माइनस का एक्स और अपॉन वाई, तो ये आ गया अपना d y upon d x. समझ गए बात को? अब d y upon d x अपने को क्लियर बोला गया है, आई मीन क्लियर नहीं बोला गया, अपने को इनडायरेक्ट वे में बोला गया है कि जो स्लोप ऑफ टेंजेंट है वो क्या रहेगा, जीरो, क्योंकि हमको क्लियर पता है कि इस तरीके से हमारा कोई भी कर्व है और इस तरीके से अपनी टेंजेंट बन रही है, टेंजेंट और एक्स एक्सिस जब भी पैरेलल होंगे तब हमारा स्लोप ऑफ टेंजेंट रहेगा जीरो। तो यहाँ लिखेंगे अपन कि since tangent is parallel to x axis, x axis के पैरेलल है इसीलिए स्लोप ऑफ टेंजेंट रहेगा जीरो।
ठीक है, सो यहाँ से क्या हो जाएगा ये d y upon d x equal to क्या हो जाएगा जीरो। तो one minus x upon y, ये अपने d y upon d x है, ये जीरो हो गया, तो यहाँ से आ जाएगा one minus x equal to y into zero, zero हो जाएगा और एक्स इक्वल टू हो जाएगा अपना वन। तो एक्स की वैल्यू आ गई अपने पास। अब वाई की वैल्यू और फाइंड करना है अपने को, तो ये रही अपनी इक्वेशन, यहाँ से वाई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो x square y square minus two x minus three. Okay, so यहाँ पर एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू वन, तो वन का square plus y square minus two into one minus का थ्री इक्वल टू जीरो, तो one plus y square minus two minus three equal to zero. तो आप देखें यहाँ पर ये तो हो जाएगा minus five plus one minus four, तो y square minus four equal to zero. So यहाँ से वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा पॉजिटिव फोर और वाई इक्वल टू हो जाएगा प्लस माइनस फोर। तो यहाँ से y की दो वैल्यू मिली, x की एक वैल्यू पर, तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या आई थी अपनी वन और y की अपने को दो वैल्यू मिली हैं प्लस फोर और माइनस फोर। तो पॉइंट्स क्या हो जाएंगे अपने, जो पॉइंट्स हैं वो हो जाएंगे अपने वन फोर, नहीं सॉरी यार ये टू आएगा, यहाँ फोर था तो यहाँ प्लस माइनस टू आएगा, सॉरी। तो ये हो जाएगा आपका वन टू और वन माइनस टू। तो हमसे सिर्फ पॉइंट पूछा था, कोई इक्वेशन तो पूछी थी नहीं, तो हमने बता दिया। Find the points on the curve, इस कर्व पर वो points where the tangent is parallel to the x axis, जिस पॉइंट पर जो टेंजेंट है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो अब आप ये मत सोचने लगना, लगना कि भाई ये तो दो पॉइंट आ गए। देखो हम अगर बात करें इस तरीके से, अपने जैसे साइन एक्स कॉस एक्स की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर एक टेंजेंट है और यहाँ पर भी एक टेंजेंट है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल हो सकती है, तो यहाँ पर भी एक पॉइंट हो सकता है, यहाँ पर भी पॉइंट हो सकता है, तो इस तरीके से चीजें हो सकती हैं। ठीक है, तो समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी खत्म और आज की क्लास भी खत्म। और आई होप कि जो क्वेश्चंस हैं ये क्लियर तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। तो देखिए चैप्टर नंबर सिक्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अपन ने कवर कर लिए हैं। ये पूरी एक सीरीज हम कवर कर रहे हैं जिसमें हम और भी जो हमारे चैप्टर बचे रह गए हैं सभी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे। तो इसीलिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि जब भी वीडियो आए नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। सो आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है और ऑब्वियसली यहाँ तक देखा है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब तो करना ही है। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।